अच्छे दोस्तों कि आपको सुमिंग करना अच्छा लगता है क्योंकि हमने अक्सर देखा है जिने सुमिंग पसंद है वो सुमिंग पूल के साथ साथ नदियों में भी डुबकी लगाई देते हैं हाँ हम गंगा मया जिसी नदियों की बात नहीं कर रहें जहां डुबकी लगाना पवित्र माना जाता है लेकिन ऐसी बहुत सी नदियां हैं जहां तैरने के शौकीन लोग कूद बढ़ते हैं और अगर आप भी उनमें से एक है तो जरा ठहर जाएए क्योंकि आज हमारी विडियो में हम आपको समुद्र के विशाल और खतरनाक जीओं के बारे में नहीं बताने वाले क्योंकि ये बात तो आपको पता है कि समुद्र में बहुत सा खतरनाक जीओ पाय जाते हैं लेकिन जिन नदियों को हम सेफ समझ कर उसमें कूटी मार देते हैं वो नदियां आपके लिए जानले वासा भीत हो सकती हैं और इसी बात दोस्तों देर किस बात के शुरू करते हैं हमारे आज की मज़ेदार और एडवेंचरिस विडियो लेकिन हमारे इस अनोखे सफर की शुरूआत करने से पहले हम आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहते हैं अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो से लाइक करने में कोई गंजो सिबत करना हूँ देलिगेटर कार दोस्तों इस अनोखे जीव के बारे में बताने से पहले आप जरह इसकी तस्वीर पर एक नज़र डालिए अब दोस्तों हम आपको बता नहीं सकते लेकिन इसके इस भयानक रूप को देखकर हमें तो एक काफे खतरनाक लग रहा है वैसे ये बात तो सभी जानते हैं कि मगरमच को नदियों में पाया जाने वाला सबसे खतरनाए चीव माना जाता है लिकिन कि आपने कभी अलिगेटर फिश के बारे में सुना है क्योंकि ये खतरनाक alligator fish नौर्थ अमेरिका के नदियों में पाई जाने वाली सबसे ज़्यादा जन्संग के हवाली fish है और दोस्तों ये alligator fish commonly American alligator के नाम से जानी जाती है दोस्तों इसका digestive system shark से मिलता चुकता है और ये पानी और हवा दोनों में ही सांस लेने में सक्षम है दोस्तों fishing line में इस gar family के सबसे बड़ी species का सबसे बड़ा जीव 2001 में मिला था जिस मचली का वजन 290 pound था और दोस्तों हम आपको बता दें कि इस alligator gar fish की height अधितर 10 foot की मानी जाती है लेकिन 1910 में मून लेक Mississippi में सबसे बड़ी alligator fish पाई गई गई जो 12 foot की थी खैर दोस्तों कुछ भी हो इस तरह के भैनक जीव का नदी में पाया जाना सच में खतरनाक है दोस्तों अपने नाम की तरह इस मचली का सर भी बिलकुल साब के मूझ ऐसा है जो इसे काफ़े interesting बनाता है उसके साथ ही दोस्तों ये मचली पानी के साथ साथ जमीन पर भी आराम से रह सकती है लेकिन अपनी sleepy skin structure की वज़े से इस से एक जगा बैठा नहीं जाता और ये इधर उधर डोला करती है हलाकि ये मचली मालेशिया, इंडोनेशिया, अफरीका जैसी जगों में पाय जाती है लेकिन सबसे पहले ये मचली 2002 में United States में खोजी गई वैसे तो इसके दोरा किसी को नुक्सान पहुँचा जाने की कोई पुखता सबूत नहीं है लेकिन अगर रिसर्चर की माने तो ये मचली काफी कदरनाग है और अगर इसने किसी पर हमला कर दिया तो उसके ले काफी सारी मुश्किल बढ़ा सकती है क्योंकि इस मचली के दोरा किसी वेक्ते को नुक्सान पहुँचाने की घटना सामने नहीं आई लेकिन फिर भी ये बात बहुत बार देखी गी है कि इस मचली ने अपने साथ रहती बाकी मचलीों को बड़ी बेरहमी से पना शिकार बना है जिससे बात थावित होती है कि अगर इसको मौका मिला तो ये किसे इंसान को अपना शिकार बनाने में पीछ है नहीं अटेगी दोस्तो वैसे तो पानी में रहने वाली सभी जाइंट जीव काफी खतरनाक होते हैं लेकिन चायना और जापान में पाएज़ दोस्तों सेलमेंडर दुनिया के लार्जेस्ट एमफीबियस में से एक है यानि इन जीवों को जीने के लिए पानी वाली जगाओं में रहना आवशक है और अगर हम इनके साइस की बात करें तो ये जाइंट सेलमेंडर एक इनसान जितने बड़े होते हैं यानि कि चायना और जापान में पाए जाने वाली ये सेलमेंडर लगबग 6 फुट के होते हैं दोस्तों वैसे तो सेलमेंडर ज़्यादा बड़े नहीं होते और वैक्यूम मशीन की तरह इनका शिकार इनके मूँ में चलाता है जो इनकी सबसे खास बात है तगोंच कैटफिश ओहो दोस्तों इस मचली की शकल देखकर ये पक्का किसी मौनस्टर जैसी लग रही है वैसे हम अगर इसके किसे बताएंगे तो आपको ये किसी मौनस्टर से कम भी नहीं लगेगी क्योंकि इस खतरनाक से मौँ वाले बचली को जब तक इनसाने खोन का स्वाद नहीं मिलता तब तक तो ठीक है लेकिन जब एक बार इसके मूँ फोन लग गया तब तो इससे खतरना कुछ नहीं अब जैसे की सन 1998 वाला किसे ले लोग जहांपर एक 17 साल का लड़का अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ नदी के किनारे मौज मस्ती करने गया था तब ही उसने नदी में छलांग लगा दी और जब वो नदी में तैरा था तब तक तो ठीक था लेकिन थोड़ी देर बाद ही वो गायब हो गया और ऐसा गायब हुआ कि तीन दिनों तक ढूनने पर भी नहीं मिला और तीन महेने बाद ऐसी दिरुटना एक साथ साल के बच्चे के साथ हुई जहाँ पर वो पानी में तैरते वक्त को खो गया इसके बाद उसका कुछ पता नहीं चला फिर 2007 में बायलोजिस्ट ने नदियों में जाकर रिसर्च की तो पता चला कि ये गूँच गैट फिश है जिनके मूँ में खोन लग चुका है और यही अब लोगों को अपना शिकार बनाती है और उनका कुछ पता नहीं चलता और दोस्तों हम आपको बता दें कि ये खतरनाग मचली जादे तर इंडिया और नेपाल में बहने वाली नंदियों में पाई जाती है और काली रिवर में इस खतरनाग मचली के शिकार हुए लोगों की संख्या बढ़ती जा रही है जो कि हम सबी के लिए काफी खतरनाग है दोस्तों हमारी आज के इस लिस्ट में वैसे तो काफी खतरनाग जीव है लेकिन ये अफरीकन लंग फेश हमारी इस लिस्ट में अपने अजीब से बिहीवियर की वज़े से जिया दोस्तों ये लंग फेश इतनी अजीव है कि साइंटिस्ट ने इसके उपर अच्छी खासी रिसर्च भी की है दोस्तों ये अफरीकन लंग फेश फ्रेश वाटर, ब्लैक वाटर और साथ वेस्ट अफरीका की छोटी नदियों में पाए जाती है और दोस्तों इस जीव की सबसे चौका देने वाले बात ये है कि 400 मिलियन इयर से भी पहले ये मचली बिना एक्टिविटीज की चेंज बड़े आराम से रह रही है ये जीव पुराना होने के साथ साथ काफ़े अलग सो अभाव भी रखता है जैसे कि इस मचली के दो लंग्स है और बड़े आराम से पानी के साथ साथ हवा में सांस लेती है और दोस्तों इस मचली पर मचली जल की रानी वाली पॉयम नहीं जलेगी जिसमें मचली को पानी से बाहर निकालते हैं मचली मर जाए क्योंकि ये मचली चार सालों तक पानी के बाहर भी जिन्दा रह सकती है जियां दोस्तों पूरे के पूरे चार साल तक वो भी बिना पानी के यह ना चोगाने वाली बात दोस्तों जादतर काली नदी में पाई जाने वाली गूच कैटफिश भले ही काफी खतरना हो लगन टक्सोमा कैटफिश की कहानी कुछ कम निराली नहीं है क्योंकि ये विशाल कैटफिश अंटार्क्टिका को छोड़कर हर रीजन में पाय जाती है और यूनाटिट स्टेट ओफ अमेरिका ने तो इस अनोखी मचली से अपना एक अलग रिष्टा बना लिया है यहां तक कि वहां के बहुत से लोगों को कहना है कि नौर्थ अमेरिकन रिजन में पाय जाने वाली इस अनोखी मचली की वज़े से अमेरिका की नदिया काफी फेमस है और अब दोस्तों ये बास सही है कि नहीं हमें तो नहीं बता क्योंकि अगर इन कैटफिश से जुड़े अफवाओं की बात करें तो एक अफवाओ ये भी है कि टेक्सोमा लेक में एक ऐसी कैटफिश पाई गई जो स्कूल बस जितनी बड़ी है अलांकि लोगों ने तो कहा दिया है कि कैटफिश स्कूल जितनी बड़ी है लेकिन हमें तो लगता है कि उन्होंने कभी स्कूल बस ही नहीं देखी होगी वरना उन्हें पता चल जाता कि स्कूल बस कितनी बड़ी होती है और अगर उनकी बात सच है तो टेक्सोमा लेक में पाई जाने के लिए कैटफिश दुनिया की सबसे बड़ी कैटफिश मानी जाएगी खेर आपको क्या लगता है क्या सच में एक स्कूल बस जितनी बड़ी कैटफिश हो सकती है अपना जावाब हमें कॉमेंट में बताईए दोस्तो मगरमच कितने खतरनाख होते हैं ये बात हमें बताने के जरूरत नहीं है अलाकि शार्क की कुछ प्रिजातियां हैं जो नदी की पाने में पाई जाती है और अलिगेटर भी नदी पाई जाते हैं लेकिन जब आप शार्क और अलिगेटर के खतरे को एक मिक्सी में डाल कर पीज देंगे तब ये खतरनाख नायल क्रोकोडाइल निकलेगा हल ही में आए आपड़ों की माने तो मगरमच शार्क से सौग इना जादा खतरनाख होते हैं और जहां मगरमच खतरनाख होते हैं वहां मगरमच्छों की ये प्रजादी जिसका नाम नायल करोकोडाइल है ये सबसे ज़्यादा खतरनाक है तो अगर मगरमच्छों के दोआरा मारे गए इंसानों की बात करें तो पूरी दुनिया में हर साल एक हजार से भी ज़्यादा लोग मगरमचों का शिकार करते हैं और यहां कड़ा धीरे धीरे बढ़ता ही जा रहा है दोस्तों एजिप्ट की नाइल रिवर में सबसे ज़्यादा क्रोकोडाईल के हमले से ही मारे गए हैं दोस्तों नाइल क्रोकोडाईल 20 फुट की लंबाई के साथ दूसरे सबसे लंबे लिविंग क्रोकोडाईल है और पहले नंबर पर इनी की परजाती अमेरिकन क्रोकोडाईल आते हैं दबूल शार्क दोस्तों भला ऐसा कैसा हो सकता है कि हम पानी में रहने वाले खतरनाग जीओ की बात करें और उसमें शार्क का नाम ना है भाई शार्क ने अपनी एक ऐसी पैचान बना रखी है कि इनसान एक दो बार बुच से बहने ही ना डरे लेकिन शार्क के नाम से पक्का ड़ जाएगा अपने रिष्टेदार वाईट शार्क के तरह बुल्च शार्क भी कुछ कम खतरनाग नहीं है और खतरा तो तब और बढ़ जाता है जब हमको यह पता चलेगी शार्क समुद्र के लावा नदियों में भी पाई जाती है दोस्तों यह बुल्च शार्क साइज में काफी बड़ी होती है और जादातर नौर्थ अमेरिका की नदियों में पाई जाती है शार्क के हमले से मारे जाने वाले जादातर लोगों को इनी बुल्च शार्क नहीं अपना शिकार बनाया जिस बात से इनके खतरनाग से अभाव का साफ मता चलता है वैसे दोस्तों शार्क का नाम सुनते ही आपके क्या दिये अपना जवाब हमें कॉमेंट में दीजिये न दे जाइंट स्टिंग रे दोस्तों आपको तो नहीं बता लेकिन ये जीव हमें तो देखने में काफी खुबसूरत लग रहा है लेकिन खुबसूरते के चक्कर में इनको हम कम खतरनाग समझ ले ये हमारी सबस्बड़ी बूलोगी क्योंकि इन पानी वाले जीवों की रेपोटीशन काफी खराब है और ये जितनी ही अनोखेर इंटरस्टिंग है उतने खतरनाग भी है तो इस जीव के दोरा मारे गए जीवों की भी कोई कम ही नी है और इनका साइस तो किसी को बहरान करने के लिए काफी है ये देखकर आपको ऐसा लगरा होगा ना कि ये समुद्री जीव है लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं है ये विशाल जीव समुद्र के साथ-साथ फ्रेश वाटर वाली रिवर्स में भी बड़े आराम से सुमडी में अपने शिकार का अंतजार करता हुए मिल जाएंगे पिछले एक कुछ साल पहले साथ सुमात्रा के एक फिशर्मैन को आठ सो पाउंड भारी एक स्टिन ग्रे मिला जो कि एक बड़े से गोरिला के वज़न से भी दुगना था अब दोस्तों इतने खतरनाक जीव का इस कदर विशाल होना किसी भी लिहास से मनशों के लिए तो सही नहीं है दोस्तों अगर आपको एक छोटी सी फिश को देखकर ऐसे लग रहा है कि यह आपका क्या भी गाड़ सकती है तो हम आपको बता दें यह मचली नदियों में पाए जाने वाली सबसे शेतान मचलियों में से पहले स्थान पर आती है क्योंकि यह छोटी सी मचली कब अचानक से आपकर हमला कर दे आपको पता भी नहीं चलेगा और दोस्तों अमेजोन वीवर में पाई जाने वली ये मचलिया अगर किसी को काट ले तो उसे उल्टी बेहुशी जैसी चीज़े हो सकती है उसके साथ ही अगर इसने आपको काईदे से काट लिया तब तो आपकी मौथ निश्चित है इसलिए अगर आपको इसका साइस देखकर एक कम घतरनाग लग रही है ना तो आपको बता दें कि छोपी से मचली आपको काफी बड़ा खत्रा पहुचा सकती है इसलिए ओवर कॉम्टेंस में अपनी जान का जोखिन मत लेना और आपके लिए अच्छा होगा दोस्तों आज के लिए बस इतना ही हमारे वीडियो कैसे लेगी कमेंट में जरूर बताएगा ऐसे इंटरस्टन वीडियो देखने करें हमारे चैनल को लाइक शियर और सबस्क्राइब जरूर बर देना